दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि अरब दुनिया के सबसे रिच लोगों में से एक हैं, लेकिन अमीर होने का ये मतलब नहीं है कि बंदा शैम्पू नहीं हो सकता। वैसे तो आप सबने कई फनी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको हबीबी डिंग डोंग्स के ऐसे कारनामे दिखाऊंगा जिसे देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये कौम भी किसी से पीछे नहीं है। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, अगर आप किसी अरब कंट्री में इनकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर जाएं तो ये लोग ऐसे सीरियस बिहेव करते हैं जैसे अभी बंदे को कच्चा खा जाएंगे। इवन एयरपोर्ट्स पर भी इनका एटीट्यूड लेवल कशमाला तारक से भी ज्यादा होता है। लेकिन मजे की बात यह है कि जब इनकी ड्यूटी खत्म होती है तो हबीबी बॉयज के अंदर की नागन जाग जाती है। लिटरली इनका डांस देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि इनके अंदर किस कदर आग भरी हुई है। इनके स्टेप्स देखकर तो लगता ही नहीं है कि ये वही मामू हैं जो कि वीजा ऑफिस में यल्ला यल्ला करके लोगों को भगा रहे होते हैं। एनीवे जो भी हो, इनके हबीबी ठुमके वाकई में देखने लायक हैं।
हेलो।
दोस्तों, पुराने ज़माने में लोग खेत में हल चलाने के लिए बैल का इस्तेमाल करते थे, फिर ज़माना एडवांस हो गया और अब हल के लिए ट्रैक्टर यूज़ किए जाते हैं। लेकिन अरब लोगों का स्वैग लेवल पूरी दुनिया से ऊपर है। ये लोग तो खेत में हल चलाने के लिए भी लैंड क्रूजर का इस्तेमाल करते हैं। बंदा इस शैम्पू से पूछे कि तेरे पास अगर इतने पैसे ही हैं तो खेती बाड़ी करने की लोड़ केड़ी है। बहरहाल हमारे यहाँ लोग लैंड क्रूजर लेकर औकात से बाहर हो जाते हैं और इस हबीबी डिंग डोंग ने लैंड क्रूजर को ही ख्वार कर दिया है।
有人。
दोस्तों, दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो पेट्स रखना पसंद करते हैं। आमतौर पर छोटे जानवर जैसे बिल्ली और कुत्ते को पेट के तौर पर पाला जाता है, लेकिन हबीबी इसका पेट लेवल भी थोड़ा कैजुअल है। पहली बात तो ये है कि अरबी लोग ऊंट जैसे बड़े जानवरों को भी पेट बनाना पसंद करते हैं और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अपने पेट्स को ये पिकअप में बिठाकर घुमाने के लिए भी ले जाते हैं। मजे की बात यह है कि इन पेट कैमल्स को देखकर ऐसा लगता है जैसे ये किसी अरबी की औलादें हैं। भाई अरब ममालिक में तो ऊंट भी फुल मजे करते हैं। ऑफ कोर्स ये लोग दुनिया के सबसे रिच ममालिक में रहते हैं और गरीब कंट्रीज के तो शेर भी बेचारे बेरोजगार होते हैं। दोस्तों, माशाल्लाह अरब लोगों को अल्लाह ने बेशुमार दौलत और रिज़्क से नवाजा है, लेकिन अब इतनी भी क्या इमरजेंसी है कि बंदा पूरे महीने का राशन एक दिन में ही पका ले। वेल ये जो अल हबीबी टोला आप देख रहे हैं, इन्होंने चार बंदों के लिए इतनी बिरयानी पका ली कि pakistan में तो बन्नू बीफ पुलाव वाले इतने चावल 500 लोगों को बेच डालेंगे। बुरी बात यह है कि इन माँ के लाडलों ने खाना सिर्फ एक प्लेट ही खाना है और बाकी सारे रिज़्क को ज़ाया कर देना है। ऊपर से इन शापरों ने चावलों की पांच देगें एक ही परात में पलट ली हैं, तो बाकी बच्चे चावल किसी के खाने के लायक नहीं रहने। ये सच में हमाकत है। दोस्तों, अगर आपका कभी अरब कंट्री में जाने का इत्तफाक हुआ हो तो आप जानते होंगे कि अरबी लोगों को काम करने में मौत पड़ती है। बेसिकली इनके दो ही काम हैं, खाना ठूसना और यल्ला यल्ला करना। वेल ये जो या हबीबी भाई आप दिख रहे हैं, माशाल्लाह इन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे ये अभी अभी चार पाकिस्तानियों, छह इंडियंस और बीस बंगालियों को कच्चा खाकर आ गए हैं। लिटरली इनका पेट गाड़ी के स्टीयरिंग में फंसा हुआ है। खैर, अब बंदा दिन के सत्ताईस घंटे ठूसता ही रहेगा तो फूल फूल कर हाथी तो बनना ही है।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी, और कुछ लोग मनोरंजन भी करवाते हैं।
दोस्तों, आप सबने इंटरनेट पर कई ऐसी फनी वीडियोस देखी होंगी जिनमें लोग हॉस्पिटल में जाकर अपने बीमार और इंजर्ड दोस्त का मजाक उड़ाते हैं, लेकिन जब इस अरबी चाचू ने अपने जख्मी दोस्त का मजाक बनाने की कोशिश की तो चाचू को लेने के देने पड़ गए। असल में इस बंदे की टांग टूट चुकी थी और ये टांगे हिला नहीं सकता था। चाचू ने इसका मजाक बनाने के लिए अपनी टांगें हिलाना शुरू कर दी कि मैं बिल्कुल फिट हूं, लेकिन सिर्फ दस सेकंड के बाद इन्हें याद आया कि इनकी बूढ़ी हड्डियों में अब करने के लिए कुछ नहीं रहा। मजाक उड़ाने के चक्कर में हाजी साहब की अपनी टांगें दर्द करना शुरू हो गईं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि फिर इस बंदे ने जो कि इंजर्ड था एक एप्पल उठाया और चाचू के सामने खाने लगा। वेल इसे एप्पल खाता देखकर चाचू शौक हो गए क्योंकि चाचू के दांत अल्लाह को प्यारे हो चुके थे। वेल इस अरब चाचू का टाइम तो सच में बहुत खराब चल रहा है।
हेलो।
दोस्तों, अपने बडीज के साथ प्रैंक करना बिल्कुल नॉर्मल सी बात है, लेकिन इस अरबी ने अपने दोस्तों के साथ एक ऐसा प्रैंक किया कि वो आइंदा इसके घर में कुछ भी खाने पीने की हिम्मत नहीं कर पाएंगे। वेल इस अरबी ने कॉफ़ी कप्स पर एल्फी लगाकर अपने दोस्तों को पेश कर दी। अब इन्होंने कप पकड़ तो लिए थे, लेकिन उसे नीचे कौन रखेगा। इसके अलावा ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक अरबी ने अपने दोस्त को मैंगो आइसक्रीम का लालच देकर इस बेचारे को डेटॉल साबुन ही खिला डाला। वेल इस बेचारे का दिन तो सच में बहुत खराब था।
कि बॉयज़ तो बॉयज़ होते हैं, इन्हें एंजॉयमेंट करने के लिए किसी ओकेजन की ज़रूरत नहीं होती। अपने अरबी बॉयज़ भी इस मामले में अल्ट्रा प्रो मैक्स हैं। ये जो वीडियोस आप देख रहे हैं इनमें अपने मुअत्तन बॉयज़ कैजुअली एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं। ऑफ कोर्स भाई, जब बेरोजगार होने के बावजूद भी बंदा करोड़पति हो तो वाइब्स खुद ब खुद आ जाती हैं। एक ये लोग हैं कि मज़ों पर मज़े कर रहे हैं और हमारे यहाँ तो ये हालात चल रहे हैं कि बॉयज़ एक दूसरे की कॉल ही नहीं उठाते कि कहीं तलंगा पैसे ना मांग ले।
आप कौन? कहाँ लगाया फोन?
दोस्तों वैसे तो हमारे अरबी भाई लोग फिटनेस को लेकर इतने सीरियस नहीं होते क्योंकि उसके लिए तो मेहनत करनी पड़ती है और अरबी लोग मेहनत का मीम भी नहीं जानते। एनीवे इन सब के बावजूद अल हबीबी कम्युनिटी इंस्टाग्राम रील्स में फिट लोगों को देखकर ट्रेडमिल को ऑर्डर कर देती है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वॉशरूम भी कार पर जाने वाला बंदा इस मशीन पर भागेगा कैसे? वेल इन लोगों के लिए तो ये दौड़ने वाली मशीन भी किसी डिजास्टर से कम नहीं होती। एक तो इन्हें इसके ऊपर दौड़ना ही नहीं आता, दूसरा इन्हें दौड़ने में भी मौत पड़ती है। बहरहाल जो भी हो, इनके लिए तो जिम जाना भी किसी पहाड़ चढ़ने से कम नहीं है। दोस्तों आमतौर पर बॉडी बिल्डिंग और बॉक्सिंग वगैरह के काम मर्दों को सूट करते हैं, लेकिन ये बात अरब की बाजियों को कौन समझाए। ऑफ कोर्स अरबों की औरतें भी शदीद अमीर होती हैं। इन अब्बू की परियों ने सारी जिंदगी बर्तन तक तो धोए नहीं होते क्योंकि इनके घरों में दस दस नौकरानियां होती हैं। लेकिन इस वीडियो में ये बाजी पंचिंग मशीन पर अपनी पावर आजमाने निकल पड़ी। वेल जैसे ही बाजी ने पंच मारा तो बैलेंस आउट हो गया और ये बेचारी गिर गई। मुझे तो समझ नहीं आता कि ये औरतें अपने खाविंद को उंगलियों पर कैसे नचा लेती हैं।
يلا تخيلي عيشي.
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider Tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।